The first step towards achieving your dreams is having the right coach. Get the best education with Aathshala and make your NET UPSC economics dreams come true. Download the app now.
Hello everyone, welcome back to the channel. देखिए, अभी तक जो हम demand को समझ रहे थे वो कुछ इस तरीके से समझ रहे थे कि मान लेते हैं एक कंज्यूमर है ए, ठीक है, वो मैगी की demand करता है। तो जब वो मैगी की demand करेगा तो वो किन फैक्टर्स को ध्यान में रख के करेगा? तो हमने वो समझा हुआ है कि सबसे पहले क्या देखेगा, वो प्राइस देखेगा मैगी की, और क्या देखेगा, प्राइस ऑफ रिलेटेड गुड्स देखेगा, इनकम देखेगा अपनी, और टेस्ट एंड प्रेफरेंसेस देखेगा। यही समझा हमने। ये क्या है, ये वो फैक्टर्स हैं, ये वो फैक्टर्स हैं जो कि ये डिटरमाइन करेंगे कि ए मैगी की demand करे या ना करे और कितनी करे। क्लियर। फिर एक और अगर इंडिविजुअल है बी, कंज्यूमर है जो कि मैगी की demand करता है, ये भी क्या कर रहा है, मैगी की demand कर रहा है। तो जब ये मैगी की demand करेगा कंज्यूमर बी, तो कौन-कौन से फैक्टर्स को ध्यान में रखेगा? वो भी प्राइस देखेगा मैगी का, प्राइस ऑफ रिलेटेड गुड्स देखेगा, इनकम देखेगा और टेस्ट एंड प्रेफरेंसेस देखेगा। ठीक है, तो ये फैक्टर्स बी देखेगा, ये फैक्टर्स ए देखेगा। तो अभी तक हमने demand में ये समझा कि जब भी कोई इंडिविजुअल या कंज्यूमर किसी प्रोडक्ट की demand करता है, किसी गुड की demand करता है, तो वो इन फैक्टर्स को ध्यान में रखते हुए करता है। ठीक है, अब हमें एक और चीज़ समझनी है कि ए जब demand करता है मैगी की तो उसका बी से कोई लेना देना नहीं है, और जब बी demand करता है मैगी की तो उसका ए से कोई लेना देना नहीं है। यानी जब बी मैगी की demand करेगा तो वो ए को नहीं देख रहा होगा कि ए क्या demand कर रहा है, और जब ए demand कर रहा होगा मैगी की तो वो बी को नहीं देख रहा होगा कि बी क्या क्या demand कर रहा है। यानी कि अभी तक जितनी भी हमने demand समझी है वो इस अजम्पशन के साथ समझी है कि ए का बी से कोई लेना देना नहीं है, बी का सी से कोई लेना देना नहीं है, और कितने भी इंडिविजुअल हों, कितने भी कंज्यूमर हों, उनका आपस में कोई लेना देना नहीं है। यानी इनकी जो demand है वो क्या है, इंडिपेंडेंट, इंडिपेंडेंट है, कोई आपस में डिपेंडेंसी नहीं है एक दूसरे से इनकी demand को लेके। क्लियर। तो ये एक अजम्पशन हम मान के चल रहे हैं। लेकिन कभी-कभी क्या होता है, मान लेते हैं कि एक कंज्यूमर है ए, इसकी फ़ोन की demand है। ठीक है, किसकी demand है, फ़ोन की। अब इस फ़ोन की जब demand हुई तो इसने ये फ़ोन अपने रिलेटिव्स को दिखाया, अपने रिश्तेदारों को दिखाया, अपने फ्रेंड्स को दिखाया। ठीक है, इन सब लोगों को ये फ़ोन दिखाया। तो जब ये फ़ोन दिखाया ए ने इन सब लोगों को, तो इनमें से क्या हुआ, एक्स और जेड ने इसको देखकर ये फ़ोन खरीद लिया। क्यों? क्योंकि एक ने जब इनको फ़ोन दिखाया तो एक्स और जेड को ये फ़ोन पसंद आ गया, तो क्या किया, इसने खरीद लिया और इसने खरीद लिया। अब जब इसने ये फ़ोन खरीद लिया तो इसने भी जाके अपने रिश्तेदारों और दोस्तों को दिखाया, और इसने भी जाके क्या किया, अपने रिश्तेदार और दोस्तों को दिखाया, तो उनमें से भी किसी ने फ़ोन ले लिया। फिर उन्होंने किसी और को दिखाया, इसने किसी और को दिखाया, तो ऐसे करके किसी और ने भी फ़ोन ले लिया। ठीक है, तो एक ही वजह से, एक ही वजह से क्या बन रहा है यहाँ पे, एक नेटवर्क टाइप का स्ट्रक्चर फॉर्म हो रहा है। क्या फॉर्म हो रहा है, एक नेटवर्क बन रहा है। ठीक है, और क्योंकि एक्स ने ए की वजह से लिया है और जेड ने भी ए की वजह से लिया है, ठीक है, तो इसको हम कहते हैं एक्सटर्नैलिटी। क्या कहते हैं, अगर कोई इंडिविजुअल किसी और की वजह से कोई प्रोडक्ट खरीदेगा तो उसको हम कहते हैं एक्सटर्नलिटी। तो इस पूरे कंसेप्ट को हम कहते हैं network externalities. क्या कहते हैं हम इसको, network externalities. यानी कि एक के मोबाइल फ़ोन की demand करने की वजह से एक्स ने भी खरीदा, जेड ने भी खरीदा, फिर उनके दोस्तों ने खरीदा, फिर इसके दोस्तों ने खरीदा, ऐसे करके बहुत लोगों ने खरीदा और एक नेटवर्क बन गया। ठीक है, externalities को कैसे समझ सकते हैं हम? देखिए, सपोज मान लेते हैं एक एक्स है, प्रोड्यूसर है, ये प्लास्टिक बैग बनाता है। क्या बनाता है, प्लास्टिक बैग्स बनाता है। इसकी एक फैक्ट्री है, ठीक है, इस फैक्ट्री से क्या निकलता है, स्मोक निकलता है और पॉल्यूशन होता है। क्यों? क्योंकि ये प्लास्टिक बैग बनाता है। और इसके बराबर में क्या है, एक सोसाइटी है। ठीक है, एक सोसाइटी है जो जब ये प्रोडक्शन करता है तो ये पॉल्यूशन इस सोसाइटी पर जाता है। तो यानी कि इसके प्रोडक्शन करने पर, एक्स के प्रोडक्शन करने पर जो अफेक्ट कर रही है वो सोसाइटी को कर रहा है। ठीक है, प्रोडक्शन इसने किया, प्लास्टिक बैग इसके बनेंगे, प्रॉफिट इसको होगा, लेकिन अफेक्ट किसको कर रहा है, सोसाइटी को कर रहा है। तो इसको हम कहते हैं externalities. जब एक किसी इंडिविजुअल के काम करने से किसी और पे इफेक्ट पड़े तो उसको क्या कहते हैं हम, externalities. यहाँ पे कैसे काम कर रहा है, जब ए ने फ़ोन लिया तभी तो एक्स ने लिया, जब ए ने फ़ोन लिया तभी तो जेड ने भी लिया, तो इसलिए हमने इसको क्या कहा है, network externalities. और किस तरीके से समझ सकते हैं network externalities को, देखिए अगर ए ने मोबाइल फ़ोन लिया है तो अगर हम सोचें मोबाइल फ़ोन मेजरली किस लिए यूज़ होता है, मोबाइल फ़ोन का यूज़ होता है कॉलिंग के लिए। स्टार्टिंग में जब मोबाइल फ़ोन आया था तो हम मेजरली किसके लिए यूज़ करते थे, कॉलिंग के लिए। ठीक है, तो अगर सिर्फ ए के पास ही मोबाइल फ़ोन है तो कोई फ़ायदा होगा क्या ए को? नहीं। क्यों? क्योंकि वो बात ही नहीं कर पाएगा किसी से। क्लियर? मोबाइल फ़ोन लिया किस लिए गया था? किसी और से बात करने के लिए। लेकिन वैसी ही डिवाइस अगर किसी और के पास नहीं है तो ए को कोई फ़ायदा होगा? नहीं। तो ए ने जब मोबाइल फ़ोन लिया होगा तो उसने भी देखा होगा कि क्या एक्स के पास है या वाई के पास है या जेड के पास है या किसी और के पास है। ठीक है? तो ए ने जब फ़ोन लिया होगा तो ये सोच के लिया होगा कि और लोगों के पास भी क्या वो फ़ोन है। अगर वो फ़ोन और लोगों के पास भी है तभी मुझे सेटिस्फेक्शन मिलेगा उस प्रोडक्ट से। क्लियर? इसी को हम क्या कहते हैं? network externalities। और इसको अगर हम इसकी डेफिनेशन देखने चाहें network externalities की, तो हम इस तरीके से लिख सकते हैं कि one individual's utility for a good depends on number of other people who consume the commodity. यानी एक इंडिविजुअल को कब यूटिलिटी मिलती है किसी प्रोडक्ट से? तब यूटिलिटी मिलती है जब वो प्रोडक्ट और लोगों के पास भी है। यानी और लोगों के पास अगर वो प्रोडक्ट है तभी अगर मैं उसे खरीदूंगा तो मुझे यूटिलिटी मिलेगी। इसको हम क्या कहते हैं? network externalities. तो इस एग्जाम्पल में क्या हो रहा है? सेम यही चीज़ हो रही है। कैसे? और लोगों के पास अगर मोबाइल फ़ोन है तभी मेरे को यूटिलिटी मिलती है, नहीं तो उस मोबाइल फ़ोन का कोई फ़ायदा ही नहीं है। क्लियर? अब जो network externalities होते हैं हमारी, वो दो तरीके की होती हैं। network externalities हमारी दो तरीके की होती हैं। कौन कौन सी? positive network externalities और negative network externalities. देखिए, positive network externalities का सिंपल सा ये मतलब होता है कि network externalities की वजह से किसी प्रोडक्ट की demand बढ़े तो उसको हम कहते हैं positive network externalities. और network externalities की वजह से अगर demand डिक्रीज होगी तो उसको हम कहते हैं negative network externalities. कैसे समझते हैं? देखिए, मान लेते हैं आप सबने INSTAGRAM पे रील्स देखते हैं, तो मान लेते हैं जो ऑडियो क्लिप आती है उस पर रील्स बनती हैं, ठीक है। तो उस रील्स पर एवरेजली मान लेते हैं 5000 इंडिविजुअल रील्स बनाते हैं, ठीक है। एक ऑडियो क्लिप आई, उससे 5000 लोगों ने क्लिप बनाई। एक और रील आई, उससे क्या हुआ, फिर 5000 लोगों ने बनाई। एक और रील आई, उससे क्या हुआ, पहले 5000 लोगों ने बनाई, फिर उन 5000 लोगों को देखकर और 10,000 लोगों ने बनाई, फिर उन 10,000 लोगों को देख के और 1 लाख लोगों ने बनाई। तो ये क्या हुआ, ये वाली जो ऑडियो क्लिप है ये क्या हो गई, वायरल हो गई, ये ट्रेंड में आ गई, ठीक है। इन 10,000 लोगों ने क्यों बनाया, इन 5,000 लोगों को देखकर। क्यों देखकर बनाया, क्योंकि इन्हें अच्छी लग रही होगी, ठीक है। इन 1 लाख लोगों ने क्यों बनाया, इन 10,000 लोगों को देखकर, ठीक है। तो यानी इसको देखकर इसने बनाया, इसको देखकर इसने बनाया, तो ये क्या है, externalities है, network externalities है। अब इसी फिनोमिना को अगर हम किसी प्रोडक्ट पे डाल दें तो क्या होगा, मान लेते हैं प्लेन शर्ट की demand 500 पर मंथ आती है, 500 पीसेस। अचानक से क्या हुआ, ये 500 पीसेस में कन्वर्ट होके 5000 हो गई। इन 5000 लोगों को देखकर और 50,000 लोगों ने बना ली, ठीक है। तो जिस प्रोडक्ट की demand 500 होती थी एवरेजली, अब उस प्रोडक्ट की demand 50,000 हो गई है। ये है positive network externalities. ट्रेंड को देखकर, किसी और इंडिविजुअल को देखकर, फैशन को देखकर, स्टाइल को देखकर जब और लोगों ने खरीदना स्टार्ट कर दिया और लोगों ने उसकी demand करनी चालू कर दी, तो उसको हम कहते हैं positive network externalities, और इसी को हम कहते हैं BANDWAGON EFFECT। क्या है ये BANDWAGON? ये जो कंसेप्ट मैंने आपको बताया कि इनको देखकर इसने खरीदा, इसको देखकर इसने खरीदा, तो demand इंक्रीज हो गई, ठीक है। किसकी वजह से? ट्रेंड की वजह से, स्टाइल की वजह से, फैशन की वजह से। इसको हम कहते हैं BANDWAGON EFFECT। क्लियर? अब इस BANDWAGON EFFECT को हम डायग्रामेटिकली भी समझ सकते हैं कि ये BANDWAGON EFFECT दिखेगा कैसे ग्राफ पे। देखिए, एक मैं ग्राफ बना रहा हूँ, इसमें वाई एक्सिस पे क्या है, प्राइसेस, एक्स एक्सिस पर है क्वांटिटी डिमांडेड, मान लेते हैं शर्ट की क्वांटिटी डिमांडेड। क्लियर? अब क्या होता है, एक मैंने demand कर्व बनाया नॉर्मल, ठीक है। ये क्या है हमारा demand कर्व। ये कैसे बनाया हमने, सीखा हुआ हमने कैसे बनाया कि अलग-अलग इंडिविजुअल से जाके हमने पूछा कि आपकी शर्ट की demand क्या है अलग-अलग प्राइसेस पे, तो ये एक लाइन निकल के आई, ये एक ग्राफ बन के आया, इसको हम कहते हैं demand कर्व। क्लियर? ये हमने सीखा हुआ है। अब इस demand कर्व पे मान लेते हैं कि ये प्राइस था सपोज, इस प्राइस पर ये demand होती है, क्यू मान लेते हैं इसको, ठीक है, जस्ट ग्राफ के हिसाब से बनाया हमने। अगर ये प्राइस है तो इस प्राइस पर ये demand होनी चाहिए, क्लियर। अब क्या हुआ कि अगर प्राइस P1 हो जाए यानी कम हो जाए तो demand क्या होगी, ये होनी चाहिए, मान लेते हैं Q1 होनी चाहिए, ठीक है, यही होगा। अगर प्राइस P है तो demand Q होनी चाहिए, और अगर प्राइस P1 हो जाएगा तो demand Q1 होनी चाहिए, ठीक है। ये नॉर्मल demand कर्व है, ऐसे ही बनाते थे हम। अब क्या हुआ, क्योंकि BANDWAGON effect काम कर रहा है, यानी लोगों को ये प्रोडक्ट, ये जो शर्ट है, ये पसंद आने लगी है, ठीक है। तो जैसे ही अगर हम प्राइसेस को कम करेंगे तो ये जो demand इंक्रीज हुई है, ये जो demand इंक्रीज हुई है, इन लोगों को देखकर और लोगों ने भी demand करनी चालू कर दी इस शर्ट की। तो हमें पता है अगर प्राइसेस के अलावा कुछ भी चेंजेस होते हैं तो demand का क्या होता है, शिफ्ट हो जाता है। और ये किसकी वजह से चेंज हो रहा है, ये फैशन की वजह से चेंज हो रहा है। तो अगर फैशन की वजह से demand इंक्रीज हो रही है तो demand कर्व को क्या होगा, शिफ्ट हो जाएगा, और ये क्या हो जाएगा, D1। क्लियर। क्या हुआ है कि इन लोगों ने जब प्राइस कम हुआ तो यहाँ demand इंक्रीज होनी चाहिए थी। अब ये जो demand इंक्रीज होनी चाहिए थी, इन लोगों को देखकर और लोगों ने इस प्रोडक्ट की demand करी, तो इसलिए ये demand कर्व आगे की तरफ शिफ्ट हो गया, ठीक है। फिर इन लोगों को देखकर, D1 वाले लोगों को देखकर demand कर्व और आगे शिफ्ट हो गया, क्योंकि BANDWAGON effect लग रहा है, लोगों को चीज़ें पसंद आ रही हैं, ट्रेंड में है, फैशन में। इन लोगों को देखकर और लोगों ने demand स्टार्ट कर दी, तो demand उठकर यहाँ से अब यहाँ आ गई है। तो हम ये चेक करेंगे कि इस प्राइसेस पर demand यहाँ होनी चाहिए थी, लेकिन अब इस प्राइसेस पर demand कहाँ आ गई है, यहाँ आ गई है। तो इस ग्राफ को अगर हम एक्सटेंड कर दें तो ये आ गई demand Q3। क्लियर। तो एक्चुअल में प्राइसेस कम होने की वजह से demand यहाँ तक आनी चाहिए थी, लेकिन BANDWAGON effect की वजह से demand यहाँ से यहाँ तक एक्सटेंड हो गई है। तो इसको हम कहते हैं BANDWAGON effect. ये वाला जो पार्ट है, ये वाला जो पार्ट है, इसको हम कहते हैं BANDWAGON effect. और यहाँ से यहाँ तक वाला जो पार्ट है इसको हम कहते हैं प्राइस इफेक्ट। ये प्राइस की वजह से चेंज हुआ था, यहाँ से यहाँ तक कैसे आए हम, प्राइस की वजह से। लेकिन यहाँ से यहाँ तक हम किस लिए गए हैं, BANDWAGON effect की वजह से। इसको हम कहते हैं BANDWAGON effect, ठीक।
क्लियर। अब demand कर्व कैसा बन जाएगा हमारा, इस पॉइंट पे थे पहले हम, ठीक है, प्राइसेस कम हो रही, हुए तो demand हमारी कहाँ चली गई, इस पॉइंट पे चली गई। तो अगर हम इन दोनों पॉइंट को मिला देंगे तो हमारी नई demand कर्व आ जाएगी, इसको हम बोल देंगे डीएम। demand कर्व है ये मार्केट का, ठीक है। वैसे सारी market demand कर्व थी, लेकिन अब जो नई market demand कर्व आई है वो ये है डीएम, जब हम इन दोनों पॉइंट्स को मिला देंगे। क्लियर। तो ये जो BANDWAGON EFFECT है ये किसका एग्जाम्पल है, ये positive network externalities का एग्जाम्पल है। क्लियर। ये जो मैंने BANDWAGON EFFECT बताया है ये network externalities तो है, लेकिन ये क्या है, positive network externalities. इसमें क्या हो रहा है कि demand जो है वो इंक्रीज हो रही है। क्यों इंक्रीज हो रही है? और क्योंकि और लोग इसे पसंद कर रहे हैं। जितने ज़्यादा और लोग पसंद कर रहे हैं उतनी ही ज़्यादा वो चीज़ मेरे को पसंद आ रही है, इसलिए क्या है ये positive network externalities. नेक्स्ट है हमारे पास negative network externalities, यानी कि अगर और लोगों के पास ये प्रोडक्ट है तो हमारे लिए उस प्रोडक्ट की demand क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। इससे पहले क्या हो रही थी, demand ज़्यादा हो रही थी, तो वो क्या था, positive network externalities. लेकिन यहाँ पे क्या होगा कि network externalities की वजह से demand जो है वो कम हो जाएगी। कैसे समझते हैं, जैसे हमारे पास प्रेस्टीज वैल्यू प्रोडक्ट्स होते हैं, जैसे प्रेस्टीज वैल्यू प्रोडक्ट्स यानी rare artworks, paintings, luxury cars, sports car, ठीक है, ऐसे प्रोडक्ट जिनसे हमें क्या मिलती है, प्रेस्टीज मिलती है, ठीक है। तो ये जितने कम लोगों के पास होगा उतना ही हमें सेटिस्फेक्शन मिलेगा। डायमंड जितने कम लोगों के पास होगा उतनी ही ज़्यादा उसकी प्रेस्टीज वैल्यू होगी और उतना ही लोग उसे खरीदना चाहेंगे, ठीक है। तो जिसकी प्रेस्टीज वैल्यू होती है अगर वो प्रोडक्ट सबके पास होने लग जाएगा तो उसकी प्रेस्टीज वैल्यू कम हो जाएगी। फॉर एग्जाम्पल, अगर आईफोन है, ये अपने प्राइसेस 1 लाख से घटाकर 10,000 कर दे तो इसकी सेल्स पे क्या असर पड़ेगा, कम हो जाएगी, बढ़ेगी नहीं, कम हो जाएगी। आईफोन मेन बिक इसीलिए रहा है क्योंकि इसकी प्रेस्टीज वैल्यू है, लग्जरी गुड है ये, ठीक है, रेप्यूटेशन इंक्रीज कर रहा है। तो इस फिनोमिना को हम कहते हैं snob effect. क्या होता है snob effect? जब किसी प्रोडक्ट की प्रेस्टीज वैल्यू होती है, जैसे आईफोन, अगर हम उसके प्राइसेस को कम कर देंगे या वो प्रोडक्ट ज़्यादा लोगों के पास हो जाएगा तो उसकी demand क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। ठीक है, जितना ज़्यादा वो प्रोडक्ट लोगों के पास हो जाएगा, जितना अफोर्डेबल हो जाएगा वो, तो हमारी उसके लिए प्रेस्टीज वैल्यू ख़त्म हो जाएगी। ठीक है, उससे हमें सेटिस्फेक्शन मिलना कम हो जाएगा। इसको कैसे समझ सकते हैं हम? इसको भी ग्राफ की हेल्प से समझ सकते हैं। ये प्राइस है और मान लेते हैं प्रोडक्ट आईफोन ही है और ये क्वांटिटी डिमांडेड है आईफोन की। ठीक है, ये क्या है हमारे पास, demand कर्व, जैसे पहले बनाया हमने। इस पे प्राइसेस अगर P हैं तो क्वांटिटी डिमांडेड Q है। क्लियर? प्राइसेस अगर P हैं तो क्वांटिटी डिमांडेड Q है। अब प्राइसेस अगर कम हो जाती हैं, P1 हो जाती है, तो क्वांटिटी डिमांडेड Q1 हो जानी चाहिए। ठीक है, demand कर्व के हिसाब से ये चीज़ होनी चाहिए, लॉ ऑफ demand के हिसाब से तो ये होना चाहिए। लेकिन क्योंकि snob effect है, ठीक है, snob effect है, तो क्या हो रहा है कि जैसे ही प्राइसेस कम हुई तो demand जो है वो बढ़ गई। ठीक है, demand बढ़ जानी चाहिए उस प्रोडक्ट के लिए, आईफोन के लिए demand बढ़ जानी चाहिए। प्राइसेस कम होते ही demand जो है वो यहाँ से यहाँ बढ़ जानी चाहिए। लेकिन हमें पता है जिस प्रोडक्ट पे snob effect लगता है उसकी प्रेस्टीज वैल्यू कम हो जाती है। तो यानी कि अब ये जो आईफोन है, जैसे ही प्राइसेस कम हुए तो ये अफोर्डेबल हो गया। अब अफोर्डेबल हो गया तो लोगों को समझ में आ गया इससे अब कोई लग्जरी गुड्स नहीं रह गया है ये, इससे कोई खास रेपुटेशन बढ़ेगी नहीं। तो ये क्या करेंगे, demand कम कर देंगे। और हमें पता है अगर प्राइसेस के अलावा कोई और फैक्टर काम करता है तो demand कर्व शिफ्ट करती है। तो यहाँ पे कैसे शिफ्ट करेगी, पीछे की तरफ शिफ्ट कर जाएगी, डी वन। पीछे की तरफ क्यों शिफ्ट कर गई है, क्योंकि हमें पता है कि प्राइसेस कम करने की वजह से आईफोन अब अफोर्डेबल हो गया है। अब जब वो अफोर्डेबल हो गया है तो अब वो हमारे किसी काम का नहीं रहा है। क्यों? क्योंकि अब तो सब खरीद सकते हैं। जो चीज़ सब खरीद सकते हैं वो हमें नहीं खरीदनी, जो चीज़ किसी के पास नहीं है वो चीज़ हमें खरीदनी है। ठीक है, तो क्या हुआ, पहले demand कहाँ थी, यहाँ से यहाँ आनी चाहिए थी प्राइस इफेक्ट की वजह से। इसको हम क्या कहते हैं, प्राइस इफेक्ट। यहाँ से यहाँ तक का क्या है, ये प्राइस इफेक्ट। क्यू से Q1 पे जब हम गए तो था प्राइस इफेक्ट, लेकिन क्या हुआ, प्राइसेस कम होने की वजह से ये प्रोडक्ट अफोर्डेबल हुआ और अफोर्डेबल होने की वजह से जिन लोगों को प्रोडक्ट खरीदना था उन्होंने भी उसकी demand कम कर दी, तो demand कर्व पीछे की तरफ शिफ्ट हो गई और अब उस प्राइसेस पर यहाँ पर आ रही है demand. तो अब ये क्या हो गई, Q2। तो जो demand Q से Q1 पे जानी चाहिए थी लॉ ऑफ demand के हिसाब से, वो snob effect की वजह से Q2 पे रह गई। ठीक है, Q2 पे रह गई। तो इसको हम कहते हैं, ये जो बैकवर्ड आए हैं हम, इसको हम कहते हैं snob effect. क्या है ये? Snob effect. Snob effect की वजह से जो demand Q1 पे आनी चाहिए थी वो Q2 पे रह गई। क्लियर? तो अब इसमें demand कर्व कैसे बन जाएगी? पहले demand हमारी कहाँ थी, यहाँ पर थी। अब demand हमारी कहाँ पर आ गई है, यहाँ पर आ गई है। तो अब इसको हम ज्वाइन कर देंगे तो ये आ गई हमारी नई market demand. Snob effect की वजह से हमारी market demand क्या हो गई है, स्टीप हो गई है। क्लियर? ये snob effect किसका एग्जाम्पल है? ये negative network externalities का एग्जाम्पल है। ठीक है, snob effect. क्लियर? अब ये जो हमने दोनों snob effect पढ़ा हमने, और क्या पढ़ा हमने, bandwagon effect, bandwagon effect और snob effect. इन दोनों इकोनॉमिक थ्योरी को देने वाला कौन था? हार्वे लेबस्टीन। ठीक है, ये एक इकोनॉमिस्ट हैं जिन्होंने ये दोनों थ्योरीज दी थी। और ये जो कंसेप्ट हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट हैं UGC NET के पर्सपेक्टिव से भी। UGC NET में डायरेक्टली पूछ लिया जाता है कि ये इफेक्ट किसने दिए हैं, तो हम बता सकते हैं कि हार्ले लेबस्टीन ने दिए हैं। और यूपीएससी इंडियन इकोनॉमिक सर्विस के एग्जाम में ये क्वेश्चन एज इट इज़ आया हुआ है कि हमें बताना है BANDWAGON EFFECT और snob effect में डिफरेंस क्या है। तो जिस तरीके से मैंने ये आपको बताया, यहाँ पे समझाया है ग्राफ की हेल्प से, ऐसे ही आपको भी एग्जाम में एक्सप्लेन करना होगा इसे। आई होप ये कंसेप्ट आपको क्लियर हो गया होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.